Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi. मैं लाली वर्मा बहुत बहुत स्वागत करती हूं आप सभी का Magnet Brains के हिंदी मीडियम चैनल पर। Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो देता है कक्षा छठवीं से बारहवीं तक की ऑनलाइन स्कूल एजुकेशन एकदम फ्री। साथ ही साथ सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोस भी आप Magnet Brains पर देख सकते हैं एकदम फ्री, क्योंकि Magnet Brains है भारत का नंबर वन एकमात्र प्लेटफॉर्म जो देता है सभी प्रकार की एजुकेशन। सभी प्रकार की क्यों कहा? क्योंकि स्कूल एजुकेशन कक्षा छठवीं से बारहवीं तक और साथ ही साथ प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोस भी फ्री देखते हैं आप। बहुत बहुत स्वागत करती हूं एक बार पुनः। और आज हम व्याकरण के टॉपिक पर आ गए हैं। कौन सा टॉपिक है जो course A और कोर्स बी दोनों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये बिंदु जिसका नाम है anuchchhed lekhan. जी हाँ, anuchchhed lekhan क्या है? क्या है आखिर anuchchhed lekhan? क्या निबंध लेखन का छोटा भाई है? <laughs> बिल्कुल सही समझे हैं आप कि जिस तरह से प्रीवियस क्लासेस में आपने निबंध लेखन पढ़ा होगा, बहुत पांचवी छठवीं से हम निबंध लेखन पढ़ने लगते हैं स्कूल में, तो निबंध लेखन जब हम लिखते थे तो उसका रूप बड़ा होता था, उसमें दस अंक का निबंध लेखन आता था, फिर संकेत बिंदु लिखे जाते थे, उन्हीं का पालन करते हुए हमें निबंध को पूरा करना होता था। ठीक है, अब है तो वही कि विषय वस्तु वही है, अर्थात टॉपिक सेम आ सकते हैं, लेकिन जो शब्द सीमा है वो anuchchhed lekhan की निबंध की अपेक्षा कम होती है। ठीक है, जिस तरह से 200 से 250 शब्द लिखते थे निबंध लेखन में, और अब 120 से 150 तक शब्द लिखना है anuchchhed lekhan में। परीक्षाओं में जब भी आपसे पूछा जाए anuchchhed lekhan संबंधी, तो वहां शब्द सीमा बिल्कुल अनिवार्य रूप से दी जाती है, तो उस शब्द सीमा का पालन करते हुए हमें अपना अनुच्छेद ससमय पूरा करना होता है। एक प्रश्न आता है आपकी तरफ से कि कैसे पता चले कि शब्द कितने हैं। मेरी बात सुनिए, वहां पर आपको वन टू थ्री या एक दो तीन चार लिखने या यहाँ पर गिनती करने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ पर जो सहायक क्रिया होती हैं या फिर कारक विभक्तियां होती हैं उनको गिना नहीं जाता है शब्द जो सीमा होती है उसमें, जैसे में, से, के, होता है, थे, है ना, ये जो सहायक क्रिया होती हैं या फिर आ, कारक विभक्तियां रहती हैं उनको शब्द जो संख्या रहती है उसमें काउंट नहीं किया जाता। अब आप सोचेंगे तो फिर बचा ही क्या है मैम, बहुत कुछ बचा है और आपको हर एक पंक्ति या हर एक पैराग्राफ लिखकर काउंट करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इसमें आपकी समय की बर्बादी हो सकती है। मान लीजिए एक बार आपने एक कॉपी में लिख लिया, इतनी लगभग आपकी परीक्षा की कॉपी होती है, और अभी आप जब परीक्षा देंगे, दसवीं की बात कर रही हूं, तो इससे पहले भी प्री बोर्ड्स होते हैं और आपकी जो परीक्षा की कॉपी रहती है उसका साइज इतना रहता है। ठीक है, तो हम वहां पर प्रैक्टिस करते हैं, प्रैक्टिस के साथ ही हमें यह पता चलता है कि अच्छा एक शब्द एक लाइन हमने काउंट कर ली है, उसी के अकॉर्डिंग हम देख लेते हैं। तो जो anuchchhed lekhan है हमारी कॉपी जिसका मार्जिन हमने सही सलामत छोड़ रखा है, ना बहुत ज्यादा ना बहुत ही कम, उस आधार पर 120 से 150 शब्द आपके एक पेज और आगे वाला आधा मींस डेढ़ पेज, वन एंड हाफ पेज हम anuchchhed lekhan में लिख सकते हैं और हमें बहुत अच्छे से नंबर प्राप्त हो सकते हैं। क्यों? क्योंकि anuchchhed lekhan आता है पांच अंक का।
ठीक है, अब उसी की परिभाषा हम जानेंगे। भाग एक हम आज इस वीडियो में करने वाले हैं और भाग दो में हम उदाहरणों की तरफ चलेंगे। ठीक है, चलिए आइए मेरे साथ और देखते हैं anuchchhed lekhan आखिर क्या है। पहले हम देखेंगे anuchchhed lekhan की परिभाषा और उसके बाद हम देखेंगे कि उससे महत्वपूर्ण कुछ जो बातें हैं वो कौन-कौन सी बातें हैं। वैसे तो मैंने अभी आपको बताया, लेकिन और कौन सी ऐसी बातें हैं जो व्याकरण में अति महत्वपूर्ण हैं, जिनकी सहायता से anuchchhed lekhan एक बहुत ही सारगर्भित, सारगर्भित मीन्स गागर में सागर भरना कह सकते हैं हम, कि बहुत सटीक शब्दों के साथ शब्दों का चयन करके जब हम लिखते हैं तो उन लिखने के आधार पर ही हमें अंक प्राप्त होते हैं। अब बहुत से स्टूडेंट्स ये भी, मैम हमने देखिए दो तीन पेजेस लिख दिए फिर भी इतने कम नंबर मिले, और इन्होंने तो सिर्फ इतना लिखा है फिर भी इनको हमसे ज्यादा नंबर मिले। यहाँ बात होती है वही कि quality is better than quantity. ये आप सभी जानते हैं कि जो गुण होते हैं उसकी क्वालिटी होती है, उसको देखा जाता है कि आपने जो भी विषय दिया है उस पर सही से लिखा है, और जो आपने लिखा है वो शब्द सीमा या जो शब्दों का प्रयोग किया है, जिस भाषा का आपने प्रयोग किया है वो किस तरह की है। इसलिए आपने देखा है ना, सोने का मोल और लोहे का मोल अलग-अलग होता है। यहां पर वही हम कह सकते हैं कि लिखना है सटीक, सार्थक, सारगर्भित, जिससे कि कंटेंट जो भी आपको दिया गया है, जो भी आपका कंसेप्ट है वो यहां पर आपको क्लियर होगा, और साथ ही साथ जो पूछा गया है वो भली भांति आपके मस्तिष्क में चेकर तक उसी तरह से पहुंच पाए जिस तरह की वे अपेक्षा करते हैं, या फिर जो भी विषय दिया है उसको पूरी तरह से वो परिभाषित कर सके। सबसे पहले देखते हैं अनुच्छेद की परिभाषा क्या है। अनुच्छेद की परिभाषा देखिए ध्यान से सुनिए मेरे साथ। किसी विषय या विषय वस्तु पर संक्षेप में कुछ इस तरह उसका वर्णन करना कि उसके अर्थ स्पष्ट हों। समझ रहे हैं आप? किसी विषय या विषय वस्तु पर संक्षेप में कुछ इस तरह उसका वर्णन करना कि उसके अर्थ स्पष्ट हों। अभी अभी मैंने कहा कि सार्थक और सारगर्भित, जो भी हम लिख रहे हैं वो अर्थ स्पष्ट होना चाहिए, उसे ही अनुच्छेद कहते हैं। इसमें केवल एक विषय पर ही लिखते हैं। जो भी विषय दिया जाता है परीक्षा में, जो भी विषय आपको दिया जाएगा, जो भी शीर्षक आपको दिया जाएगा, उसी पर हमें अनुच्छेद लिखना होता है। यहां वहां के अलग से हमें विषय जोड़ने की आवश्यकता नहीं होती है। विषय से बाहर का कुछ भी इसमें नहीं जोड़ा जाता। यह स्वयं में ही इतनी पूर्ण और स्वतंत्र रचना है कि इसे निबंध का सूक्ष्म रूप भी कह सकते हैं। इसलिए मैंने स्टार्टिंग में ही कहा कि निबंध का छोटा भाई कह सकते हैं इसको। तो यहाँ पर यही लिखा है कि इसे निबंध का सूक्ष्म मीन्स छोटा रूप भी कह सकते हैं अथवा लघु निबंध भी मान सकते हैं। अंग्रेजी भाषा में इसको पैराग्राफ राइटिंग बोलते हैं, जो कि आप करते रहते हैं। यदि परिभाषा देखी जाए तो किसी भी भाव या विचार को व्यक्त करने के लिए जो संबंध और लघु वाक्य समूह लिखा जाता है, लघु वाक्य समूह मतलब छोटे-छोटे वाक्यों का, सारगर्भित वाक्यों का, सार्थक वाक्यों का जो समूह है उसी को अनुच्छेद कहते हैं। वह anuchchhed lekhan कहलाता है। ठीक है, अनुच्छेद लेखन में विषय वस्तु से जुड़ी हुई चीजों को इस स्तर से वर्णित करते हैं कि वह बिल्कुल सटीक, संतुलित तथा पूर्ण होती हैं। अनुच्छेद के लेखन में विषय को आवश्यकता के अनुसार ही रूप देना चाहिए, अर्थात बिना जरूरत के अत्यधिक विस्तारित रूप नहीं होना चाहिए। अभी यही बात हुई थी कि बहुत से बच्चे मान लीजिए दो पेज लिखा है या ढाई पेज लिखा है और कुछ बच्चों ने एक और मैक्सिमम डेढ़ पेज तक लिखा और उन्होंने बहुत अच्छा लिखा। कुछ बच्चे तीन पेज लिखा है और फिर भी उनको मतलब जो भी पूछा गया था वो स्पष्ट नहीं हुआ है। तो अधिक लंबा चौड़ा खींचने की आवश्यकता नहीं है, बिल्कुल सटीक, संतुलित तथा पूर्ण होती है। अनुच्छेद के लेखन में विषय को आवश्यकता के अनुसार ही रूप देना चाहिए, जितनी आवश्यकता है उतना में रूप देना है, अत्यधिक वर्णन नहीं करना है, विस्तृत वर्णन नहीं करना है, अर्थात बिना जरूरत के अत्यधिक विस्तारित रूप नहीं होना चाहिए। इसमें विषय वस्तु से जुड़े हुए सभी सकारात्मक पक्षों का लिखा जाना महत्वपूर्ण होता है। मेरी बात ध्यान से सुनिए कि इसमें लिखा है कि इसमें विषय वस्तु से जुड़े हुए सभी सकारात्मक, देखिए विषय वस्तु से जुड़े हुए सभी सकारात्मक पक्षों का लिखना अनिवार्य होता है या महत्वपूर्ण माना जाता है। जो भी विषय वस्तु दी है, विषय वस्तु मीन्स जो भी टॉपिक है आपका, उससे जो भी रिलेटेड है और जो भी जुड़े हुए उनके पॉजिटिव पॉइंट्स हमें लिखना है, है ना। पॉजिटिव मतलब सकारात्मक पक्षों को उसमें जोड़ना है। और बाद में हम ये भी है कि हाँ इसका कुछ कंक्लूड जब हम करते हैं ना, निष्कर्ष जब हम लिखेंगे, उस आधार पर हम थोड़ी सी उसकी लिख सकते हैं आलोचना भी। लिखे गए सभी वाक्य परस्पर एक दूसरे से जुड़ाव रखते हो, ऐसा नहीं कि एक वाक्य गया है जाने की ओर और दूसरा वाक्य कर रहे हैं आने की ओर। तो जो भी उसके वाक्य रहेंगे वो इंटरलिंक्ड होना चाहिए। अच्छे अनुच्छेद लेखन में कुछ मुख्य विचार होते हैं जो अनुच्छेद के अंत में बताए जाते हैं, ठीक है। जो भी अच्छा अनुच्छेद होगा उसमें मुख्य विचार भी होते हैं जो अनुच्छेद के बाद में या अंत में बताए जाते हैं, जिससे इस तरह से लिखा जाता है ना कि निष्कर्षतः हम कह सकते हैं कि ये ये इस तरह से होना चाहिए ताकि ऐसा, ठीक है, उससे शिक्षा भी मिले, सीख भी मिले, वही anuchchhed lekhan है। अब देखते हैं कि anuchchhed lekhan करते समय कौन कौन सी बातों का ध्यान रखना चाहिए। ध्यान से देखिए, क्योंकि अक्सर इन बातों का पालन न करने पर हमारे अंक कट जाते हैं और हमें पता ही नहीं होता कि हमें क्या करना था। तो इन बातों पर विशेष रूप से ध्यान दीजिए, अभी प्रारंभिक है, ठीक है। बाद में जब परीक्षाएं आने लगती हैं तो फिर हमें हड़बड़ाहट होती है और हम जल्दी जल्दी या कहें हम जल्दबाजी में इन बातों को छोड़ देते हैं, जो कि अति महत्वपूर्ण है, ठीक है। अच्छे अनुच्छेद लेखन में सर्वप्रथम रूपरेखा और संकेत बिंदु अवश्य बनाना चाहिए। जो भी अनुच्छेद लेखन लिखते हैं हम, जैसा कि निबंध आप लिखते हैं, संकेत बिंदु होते हैं ना, हम उनके कुछ बुलेट्स लिखते हैं, पॉइंट्स लिखते हैं, तो उन्हीं का उन्हीं को मस्तिष्क में बसाकर उनका डिटेल हमें लिखना चाहिए। या तो हम संकेत बिंदुओं को एक साथ लिख दें या फिर एक एक संकेत बिंदु लिखकर उसको डिस्क्राइब करें।
ठीक है, आ, कुछ प्रश्न पत्रों की रूपरेखा और सांकेतिक बिंदु पहले से तैयार होते हैं। प्रश्न पत्रों में भी संकेत बिंदु दिए रहते हैं। लिखने वाले को चाहिए कि वह उन रूपरेखाओं और बिंदुओं को ध्यान में रखकर ही अपना अनुच्छेद लेखन करें। यहाँ पर बात आती है कि स्टूडेंट्स का यही क्वेश्चन रहता है अक्सर कि क्या हम संकेत बिंदुओं को एक साथ लिख दें या फिर हम संकेत बिंदुओं को एक एक करके सबका अलग से डिस्क्राइब करें, सबको अलग से वर्णन करें। तो इट्स डिपेंड्स ऑन यू, ठीक है। आप चाहे तो सब एक साथ लिख सकते हैं, जैसे जो भी आपका टॉपिक आया उसको टॉपिक को लिखा और टॉपिक के साथ ही नीचे आपने लिख दिए संकेत बिंदु, चार पांच तीन चार संकेत बिंदु है। और फिर लेकिन इतना जरूर रखना है कि संकेत बिंदुओं का पालन करते हुए हमें शुरू से अंत तक जाना है। ये नहीं कि संकेत बिंदु लिखे हैं कुछ और और हम जा रहे हैं कहीं और, ठीक है, इस बात का ध्यान रखना है हमें। अनुच्छेद में एक विषय के एक पक्ष का वर्णन करना अति उत्तम होता है। जो भी विषय दिया गया है, जो भी विषय वस्तु है, उसी पक्ष का हमें वर्णन करना होता है। किसी भी विषय के दो पक्ष होते हैं, एक सकारात्मक और दूसरा नकारात्मक। जैसे हमारी सोच में भी कभी-कभी हमारे मन में उसी बात को लेकर पॉजिटिव थॉट्स आएंगे, कभी उसी बात को लेकर नेगेटिव थॉट्स आएंगे। तो ठीक ये रचना भी इसी तरह से है, ठीक है। तो क्या करना है हमें कि पहले ही यह विचार कर लें कि कौन सा पक्ष लिखना है। यह इसलिए भी आवश्यक होता है क्योंकि अनुच्छेद में लिखना और शब्दों की जो संख्या है वो सीमित होती है। शब्द सीमा का पालन करते हुए, समय का जो निर्धारण है उसका भी पालन करते हुए हमें अपना अनुच्छेद पूरा करना होता है, ताकि हम अंक भी अच्छे प्राप्त कर सकें और समय के भीतर हमारा अनुच्छेद पूरा हो सके। क्लियर हुआ? ठीक है। तो अब यहाँ पर बात है कि या तो सकारात्मक पक्ष पर या तो नकारात्मक, लेकिन जब हम अंत करेंगे ना, निष्कर्ष पर हम जब पहुंचते हैं तो वहां हम इस तरह से लिख सकते हैं। और प्रश्न में दिया जाए या संकेत बिंदुओं में दिया जाए, प्रश्न पत्र की मैं बात कर रही हूँ, क्वेश्चन पेपर की मैं बात कर रही हूँ कि आप इसके लाभ और हानि शामिल कीजिए, या फिर संकेत बिंदुओं में शामिल है लाभ हानि, तब तो हमें दोनों पक्षों को लिखना है। यदि वहां लाभ हानि नहीं दिया है, ठीक है, तो संकेत बिंदुओं के आधार पर ही हमें anuchchhed lekhan कंप्लीट करना होगा, अपनी मर्जी से नहीं। जो भी संकेत बिंदु दिए हैं उनका पालन करते हुए हमें पूरा करना है। लिखते समय इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि अनुच्छेद की भाषा सरल तथा सुस्पष्ट, सिर्फ स्पष्ट नहीं, सुस्पष्ट, इतनी स्पष्ट हो कि पढ़ने वाला या जो भी पढ़े उसको समझ में आ जाए। ऐसा नहीं है कि हिंदी का टॉपिक है तो हिंदी शिक्षक पढ़ेंगे तब उनको समझ में आ जाए तो वो सही है। कोई भी आपका टॉपिक पढ़ ले, चाहे वो गणित के टीचर हों, विज्ञान के टीचर हों, सामाजिक विज्ञान के टीचर हों, कंप्यूटर के टीचर हों, अंग्रेजी के टीचर हों, कोई भी आपके अनुच्छेद को पढ़ ले तो वो समझ सके कि हाँ जो भी विषय वस्तु आपको दी है उसके साथ आपने न्याय किया है, तभी वो संकेत बिंदु सार्थक, तभी वो अनुच्छेद सार्थक माना जाता है। इसलिए इस बात को फिर से सुनिए, मैं पुनः इस बात को दोहराती हूँ। लिखते समय इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि अनुच्छेद की भाषा सरल तथा सुस्पष्ट हो और पढ़ने वाले को प्रभावशाली लगे, ताकि समीक्षक या जो चेकर रहते हैं वो प्रभावित हों। विराम चिन्ह और कॉमा का प्रयोग आवश्यकता अनुसार करना चाहिए। जहां भी जो भी विराम चिन्ह है, अल्प विराम, अर्ध विराम, पूर्ण विराम, कोष्ठक, है ना, इन्वर्टेड कॉमास, तो उस तरह से हमें, जैसे हम किसी की बात को एज इट इज कहते हैं, यथावत कहते हैं, तो उसको इन्वर्टेड कॉमा में लिखते हैं, ये नियम है व्याकरण का, तो उन बातों का भी हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, अनुच्छेद लेखन में कभी भी दोहराव की स्थिति भी दोहराव की स्थिति नहीं होनी चाहिए। कभी भी दोहराव की स्थिति नहीं होनी चाहिए। एक बात का जिक्र कई बार ना होकर एक बार ही हो तभी अच्छा है। इस बात को सुनिए ध्यान से, अनुच्छेद लेखन में कभी भी दोहराव की स्थिति नहीं होनी चाहिए, ठीक है, नहीं होनी चाहिए, क्योंकि एक बात का जिक्र कई बार ना होकर सिर्फ एक बार हो तभी अच्छा होता है। यदि अनुच्छेद में शब्दों का बार बार दोहराव होगा तो दिए गए सीमित शब्दों में लिखने वाले का संदेश समीक्षक तक स्पष्ट रूप से नहीं पहुंच पाएगा। अब नेक्स्ट पॉइंट है कि अनावश्यक रूप से लेखन का रूप विस्तृत नहीं होना चाहिए कि आवश्यक है नहीं फिर भी हम लिखे जा रहे हैं, लिखे जा रहे हैं, हमें तो बहुत सारे थॉट्स आ रहे हैं तो अब हम लिखेंगे ना, नहीं, अपने सीमित विचारों को वहां पर लिखें, जो भी टॉपिक है उससे संबंधित हो और उतना ही हमें लिखना है। थॉट्स तो बहुत सारे आएंगे, अब इसका मतलब ये नहीं कि हम सिर्फ अनुच्छेद लेखन ही लिखते रहें दो तीन घंटे तक, ठीक है, लेकिन ऐसा भी ना हो कि विस्तृत और संक्षेप रूप के ध्यान में विषय से ही अलगाव हो जाए। यह ध्यान रखना होगा कि अनुच्छेद का जो विषय है लेखन उसी पर हो। जो भी विषय दिया है, जो भी टॉपिक दिया है, सिर्फ और सिर्फ उस पर ही हमें केंद्रित होकर उसी से आधारित अपना संकेत जो अनुच्छेद है वो लिखना है। इधर उधर भटकना नहीं है कि इससे लिंक कर दिया, उससे लिंक कर दिया, तो फिर तो हम समापन करना हमारे लिए मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। अनावश्यक रूप से लेखन का रूप विस्तृत नहीं होना चाहिए, लेकिन ऐसा भी ना हो कि विस्तृत और संक्षेप के रूप में के रूप के ध्यान में विषय से ही अलगाव हो जाए। यह ध्यान रखना होगा कि अनुच्छेद का जो विषय है लेखन उसी पर हो। क्लियर हुआ? लिखते समय शब्दों की सीमित अवस्था को ध्यान में रखना आवश्यक है। एक अनुच्छेद में 100 से 120 शब्द ही लिखे जाते हैं, 120 या अधिक बस 130 तक जा सकते हैं। तो कहा ना मैंने कि एक पेज और दूसरे का आप दो चार लाइंस भी लिख देंगे तब भी आपका बहुत बढ़िया जो है अनुच्छेद वो पूरा हो सकता है, बशर्ते कि आपने इन सभी बातों का ध्यान में रखा है और उन्हीं से संबंधित आपका पूरा किया है। यदि शब्दों की समय सीमा को ध्यान में रखा जाएगा तो अनुच्छेद के अंदर महत्वपूर्ण बातें ही लिखी जाएंगी, ठीक है।
लिखते समय यदि विषय से संबंधित कोई सूक्ति अथवा कविता ध्यान में है, हमेशा यही कहती हूं कि जब भी आप अनुच्छेद लिखें तो अनुच्छेद से संबंधित कोई दोहा याद आया हो, कोई सूक्ति याद आई हो, कोई कहावत याद आई हो, कोई नारा याद आया हो, किसी की कहावत जैसे यदि मान लीजिए देशभक्ति से संबंधित हो, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, है ना, इस तरह से, या फिर आ, कि वह खून कहो, मतलब यह है कि उससे संबंधित, या काक चेष्टा बको ध्यानम श्वान निद्रा तथा वच अल्पहारी गृह त्यागी विद्यार्थी पंचलक्षणम, अनुशासन से संबंधित आए तो इस तरह की कुछ सूक्ति दोहे यदि आपके मस्तिष्क में हैं तो स्टार्टिंग वहीं से करेंगे तो बहुत ही प्रभावी होगा। लिखते समय यदि विषय से संबंधित कोई सूक्ति अथवा कविता ध्यान में है तो उससे भी लिखा जा सकता है। इससे अनुच्छेद रोचक भी होगा और इफेक्टिव भी होगा, प्रभावशाली भी होगा। ठीक है, अनुच्छेद को और अच्छा बनाने के लिए कुछ अंग्रेजी शब्दों जैसे टेलीविजन, कंप्यूटर, फोन जैसे शब्दों का भी इस्तेमाल किया जा सकता है, क्योंकि और हाँ, जैसे मान लीजिए कोई कोट याद आ गया आपको, बहुत अच्छा थॉट याद आ गया तो उसको आप लिख सकते हैं। ऐसा नहीं है कि हम हिंदी में हैं तो हम इंग्लिश में कैसे लिख सकते हैं, लेकिन सिर्फ एक या दो लाइंस का, और उसका फिर हम हिंदी में अर्थ लिख दें कि अर्थात इसके अनुसार न्यूटन ने ये कहा, या बिल क्लिंटन ने ये कहा, या डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने ये कहा, तो उनके थॉट्स को, जैसे आपने कितने सारे थॉट्स हैं डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के, तो आपने यदि हिंदी का नहीं याद आ रहा है तो आप इंग्लिश का लिख दीजिए और उसका संक्षिप्त रूप से उसको विवरण दे दीजिए, तो ये भी है। अब ये बिल्कुल हमें नहीं सोचना है कि हिंदी का है तो हम इंग्लिश कैसे लिखें, लिख सकते हैं, क्योंकि उन शब्दों को याद रखिए कि भाषा में चार प्रकार के शब्द होते हैं, तत्सम, तद्भव, देशज और विदेशी। जो विदेशी शब्द हैं उनमें कई भाषाओं के शब्द शामिल हैं हिंदी भाषा में, और हिंदी भाषा में अन्य भाषाओं के शब्द आ जाने से उसको समझने में आसानी भी होती है और वो सरल भी हो जाती है, इसलिए ये लिख सकते हैं, लेकिन अधिकता ना हो, किसी भी चीज की अति तो नुकसानदायक होती है। ठीक है, अनुच्छेद की समाप्ति में उसके निष्कर्ष की स्पष्टता होनी चाहिए, पढ़ने वाला बिना किसी परेशानी की अनुच्छेद का निष्कर्ष समझ सके। और जो भी आप निष्कर्ष लिखें या कंक्लूजन जब आप लिखेंगे तो वो स्पष्ट रूप से होना चाहिए, एकदम क्रिस्टल क्लियर कि हाँ, जो भी समीक्षक है, जो भी चेकर आपकी कॉपी चेक करेंगे, चाहे वो आपके टीचर हो चाहे परीक्षा में हो, वो लगे उनको कि पढ़ के कि हाँ अब आपका अनुच्छेद समापन की ओर है या समापन हो चुका है। ठीक है, इन बातों का हमें ध्यान रखना है। ठीक है, इस Video में आपने देखा कि अनुच्छेद क्या है, कौन-कौन सी महत्वपूर्ण बातें हैं, उनसे संबंधित हमने बहुत सारी बातों को सुना, समझा। और ये इन बातों को आप हमेशा देखिएगा, एक बार यदि नहीं समझ में आए तो पुनः Video को देखिए, ताकि जब आपकी परीक्षाएं होंगी, चाहे वो टेस्ट हो या प्री बोर्ड्स हो या वार्षिक परीक्षा या बोर्ड परीक्षा आ जाए, तो उन परीक्षाओं में ये बातें आपके मस्तिष्क में पूर्ण रूप से स्थापित रहें, जिससे परीक्षा में आप भली भांति लिख सकें। ठीक है, Magnet Brains हमेशा इस तरह से आपके लिए बेस्ट क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करता रहेगा।
और मैंने कहा कि कक्षा छठवीं से बारहवीं तक की ऑनलाइन स्कूल एजुकेशन भी आप फ्री देख सकते हैं वीडियोस, साथ ही साथ सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोस भी आप मैग्नेट ब्रेन्स पर फ्री देख सकते हैं, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स है भारत का नंबर वन प्लेटफॉर्म जो देता है सभी प्रकार की एजुकेशन, ऑनलाइन एजुकेशन एकदम फ्री। आप सोच रहे होंगे प्रतियोगी परीक्षाएं सभी प्रकार की, जी हाँ, जैसे मैं कुछ नाम ले लेती हूँ, NTSE, olympiad, IIT, JEE, NEET, UPSC, CRRB, IIB, JAIIB, सभी प्रकार की, सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोज भी आप फ्री देख सकते हैं। अब यह बात होती है कि आप अपनी क्लास के वीडियोस इंग्लिश मीडियम में भी देख सकते हैं और हिंदी मीडियम में भी देख सकते हैं। या जिस भी वीडियो पर जाना है जस्ट आप टाइप कीजिए। मान लीजिए आपको हिंदी देखना है तो क्लिक कीजिए class 10th Hindi Lali Verma, click किया और क्लिक करते ही आपका जो वीडियो है वो दिखाई देगा और प्लेलिस्ट पर जाएंगे तो उससे संबंधित सभी बिंदु वहां पर ऑलरेडी बिल्कुल वेल ऑर्गेनाइज तरीके से आपकी सुविधा के लिए रखे गए हैं, ताकि किसी प्रकार की असुविधा आपको ना हो। जो भी आपको देखना है, जैसे करिकुलम मींस जो भी एनसीईआरटी या सीबीएसई पर आधारित जो पाठ्यक्रम है या विषय का संपूर्ण विवरण है, पाठ का क्रम अनुसार सारांश है, एनसीईआरटी प्रश्न उत्तर है, बहुविकल्पीय प्रश्न है, कंप्लीट चैप्टर रिवीजन है, जो भी आपको देखना है just click on that video आपके सामने जाएगा। मान लीजिए आपको पाठ्यक्रम देखना है, क्लिक कर दीजिए। पाठ्यक्रम क्लिक करते ही आपका पाठ्यक्रम का वीडियो आ जाएगा, जिसमें आपकी class 10th की course A और कोर्स बी, जी हां, चारों पाठ्य पुस्तिकाओं का संपूर्ण विवरण दिया है। क्षितिज और कृतिका course A, स्पर्श और संचयन कोर्स बी, कितने चैप्टर्स हैं, किसने लिखे हैं, जो भी टाइटल है, जो भी शीर्षक है, उसका अर्थ क्या है। अर्थात जब आप ये वीडियो देखेंगे तो आपको पाठ्यक्रम एकदम आसानी से समझ में आ जाएगा और साल भर उनको आप आराम से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। और इतना तो मैं कहती हूँ कि वीडियो देखने के बाद आपको वीडियो पसंद जरूर आएगा, तो लाइक जरूर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, ताकि नए नए जो भी वीडियो आएंगे आपको नोटिफिकेशन प्राप्त होता रहे और आप उनका लाभ उठा सकें। और हाँ, शेयर करना मत भूलिएगा, ताकि आप जैसे सभी जो होनहार स्टूडेंट्स हैं, आपके फ्रेंड्स हों, आपके परिचित हों, आपके जो भी हों, रिलेटिव्स हों, उनको लिंक शेयर करें ताकि वो भी ऑनलाइन फ्री बेस्ट एजुकेशन का लाभ उठा सकें। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। स्वस्थ रहिए, खुश रहिए, bye bye, thank you so much.